हेलो फ्रेंड्स, मैं Satya Pandey, Maya creative garden में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। आज इस वीडियो में मैं आपको जो है कैरेंडुला, नेस्टीसियम और पिटोनिया के जो बीज हैं वो किस प्रकार हम चुन सकते हैं, आज मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ इस वीडियो में, तो प्लीज़ अंत तक बने रहिएगा। और वीडियो अगर पसंद आए तो please like share subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप मेरी अगली वीडियो को देख पाएँ। तो दोस्तों, ये जो देख रहे हैं आप, ये आटे का ग्रो बैग है और इसमें मैंने कैरेंडुला लगाए हुए थे। पूरी गर्मी सॉरी सर्दियाँ इन्होंने मुझे बहुत अच्छे फूल दिए हैं। और ये मैंने जो पिछले साल मेरे पास बीज मैंने कलेक्ट किए थे उन्हीं से ही ये पौधे मैंने तैयार किए थे। और इन इस गार्डनिंग को आप एक स्मार्ट गार्डनिंग बोल सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि एक बार हमें सिर्फ प्लांट परचेज़ करना होता है, उसके बाद हम जो है इन्हीं के बीजों से ही प्लांट जब तैयार करते हैं तो उसको हम स्मार्ट गार्डनिंग कह सकते हैं। तो आज मैं आपसे यही शेयर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये सारे पेटूनिया के सॉरी कैरेंडुला के फ्लावर बीज हैं। और ये देखिए, बिल्कुल मैंने बीजों के लिए ही इन्हें छोड़ दिया था और मैं आज आपको यही दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, बिल्कुल इसके जो बीज हैं ये बिल्कुल तैयार हैं जी हार्वेस्ट करने के लिए, यानी अगले सीज़न के लिए सेव करने के लिए। तो मैं इन बीजों को इकट्ठा कर लेती हूँ और इन्हें एक जो प्लेन हमारा कागज़ होता है, पेपर, उनमें अच्छे से रख के मैं इनको जो एक वाइट कलर की पन्नी आती है छोटी सी, उनमें मैं इनको रख लेती हूँ। और ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं, इनमें बिल्कुल भी जो है पानी अब बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। ये देखिए, जीरा जैसे होता है, सौंफ होती हैं, उसी प्रकार के होते हैं इनके ये बीज। और ये देखिए, इस तरीके से आपको इनको चुनना है, ये देख रहे हैं। और ये देखिए, इस तरीके से ये हमारे सारे कैरेंडुला के बीज आपको मिल जाएंगे। ये देखिए, मैं बहुत नज़दीक से आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये ये सब जो है कैरेंडुला के बीज हैं। ये देखिए आप, ये कैरेंडुला के बीज हैं। और इसमें ये देखिए, ये भी सारे बहुत सारे हैं। ये देखिए, ये इस तरीके से, ये देखिए, और इनके फूल बहुत ही खूबसूरत होते हैं कैरेंडुला। ये देख रहे हैं आप, जीरा की तरह जो है, ये देख रहे हैं, जीरे की तरह जो आपको साइज़ में दिखेंगे वही इनके बीज हैं। ये देखिए, और दूसरा ये देखिए, ये गेंदा और जाफरी, ये देखिए, और मैंने बहुत सारे इनके भी बीज को कलेक्ट कर लिए हैं। ये देखिए, ये सब जो है जाफरी और गेंदा के बीज हैं, ये भी मैंने जो है रख लिए हैं। और ये देखिए, मैं इस तरीके से ये सारे ही बीज आज कलेक्ट कर लूँगी। ये देखिए कैरेंडुला के, तो मुझे प्लांट्स जो है ख़रीदने नहीं पड़ते और इन्हीं के बीजों से मैं समय आने पर सितंबर के आ, के करीबन मैं इनके बीजों को लगा देती हूँ अगस्त सितंबर में। और इन्हीं से ही मैं ये जो है प्लांट अपने तैयार करती हूँ। और दूसरा ये देखिए, ये मैंने जो है कलेक्ट करके रखे हुए हैं। ये देखिए बहुत सारे, ये सारे नेस्टिसियम के बीज हैं। ये देखिए, ये इतने हार्डी होते हैं ये सारे बीज और इनके जो रिज़ल्ट होता है इनके बीजों का वो भी हमें बहुत अच्छा मिलता है। यानी जितने भी बीज मैंने पिछले साल अपने लगाए तो लगभग लगभग सभी बीज इनके ग्रो हो गए थे। तो ये देखिए इस तरीके से ये nustrsium के बीज हैं और आप देख सकते हैं कितने ढेरों बीज इसके मुझे प्राप्त मिले हैं। ये देखिए पूरा ये जो है अभी अभी और भी हैं प्लांट में, लेकिन ये इतने सारे मैंने ये कलेक्ट करे हैं। ये सारे nustrsium के बीज हैं, ये देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी जो है बीजों को कलेक्ट करिए और एक स्मार्ट गार्डनिंग कीजिए। इससे जो है आपको जो है पैसा भी एक बार खर्च करना पड़ता है, बार बार हमें खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और यहाँ पर ये देखिए, ये मैंने बहुत सारे जो हैं आप देख रहे हैं, ये मैंने petunia के बीज जो है निकाले हुए हैं। petunia के बीजों के ऊपर मैंने अपना वीडियो बनाया हुआ है। इसके बीज हार्वेस्ट करना दिखाए हैं कि किस प्रकार से हम इन्हें हार्वेस्ट कर सकते हैं। और इनमें ही छोटे छोटे जो है बहुत ही महीन इनके बीज होते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये मैं निकाल के आपको दिखा रही हूँ। ये जो आप देख रहे हैं काले काले छोटे छोटे जो बीज हैं, ये इनके petunia के बीज होते हैं। ये देखिए आप, तो ये इतने सारे मैंने निकाल के रखे हुए हैं और इनमें से मैं सबको ही इनके बीज जो है तैयार कर सॉरी रख लूँगी अगले सीज़न के लिए। आप देख रहे हैं ये काले काले महीन महीन जो दिख रहे हैं आपको, ये सभी petunia के बीज हैं। ये देखिए बहुत ही छोटे होते हैं इनके बीज। और ये तो next सीज़न ये इन्हीं से ही मैं अपने गार्डन में जो है petunia के प्लांट बनाने वाली हूँ। इस तरीके से आप देखिए बहुत ही छोटे हैं इनके बीज, मैं आपको नज़दीक से दिखाऊंगी। ये देखिए जो काले काले आप देख रहे हैं, बहुत छोटे काले काले जो बीज हैं, ये petunia के बीज हैं। ये देखिए, तो इस प्रकार जो है फ्रेंड्स आप भी जो है बीजों को सेव कर सकते हैं अगले सीज़न के लिए। जैसे कि मैंने candenula के दिखाए आपको, nustrsium के दिखाए, गेंदा के दिखा दिए, zafari के और petunia के। तो ये थी फ्रेंड्स आज की मेरी एक छोटी सी जानकारी कि किस प्रकार से आप बीजों को चुन के सेव करके रख सकते हैं अगले सीज़न के लिए। तो आज की वीडियो अगर आपको मेरी पसंद आई है फ्रेंड्स तो please like share subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। बाय फ्रेंड्स, हैप्पी गार्डनिंग। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।